दोस्तों क्या आपने एक ऐसे स्नेल को देखा है जिसका खोल मेटल का है? और क्या आप एक ऐसे समुद्री जीव के बारे में जानते हैं जो अपने दुश्मन को मारने के लिए पिस्तौल गन के जैसी पावर का इस्तेमाल करता है? जी हाँ दोस्तों। दोस्तों कल्पना करिए आपका काफी साल पुराना एक दुश्मन है और राह चलते आपकी मुलाकात उससे होती है और आपके पास एक पिस्तौल है, तब आप क्या करोगे? आपका तो पता नहीं, लेकिन ये जीव अपने दुश्मन या शिकार को देखने पर पलक झपकते ही रोन डालते हैं। तो दोस्तों तैयार हो जाइए दुनिया के कुछ ऐसे जीवों को देखने के लिए जिनके अतरंगी कारनामों की वजह से वैज्ञानिकों के भी होश उड़े हुए हैं। तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं। Number one, volcano snail. Volcano snail जो हिंद महासागर की गहराइयों में पाई जाती है, मतलब कि समुद्र के डेढ़ मील नीचे तक। दोस्तों ये इतना गहरा है, यहाँ दुनिया की जो सबसे बड़ी बिल्डिंग है बुर्ज खलीफा, वैसे सीधे एक के ऊपर एक अगर तीन बिल्डिंग को रखा जाए तो ये उसके बराबर हो सकती है। आप यही सोच रहे होंगे कि ये इतने नीचे क्यों है, तो दोस्तों यही नहीं, ये वोल्केनो स्नेल ज्वालामुखी के वेंट्स में भी अपना घर बनाते हैं। दोस्तों इस वेंट का तापमान करीब तीन सौ निन्यानवे डिग्री सेल्सियस तक भी पहुंच सकता है। ये करीब उबलते पानी का तीन गुना होता है। इसका मतलब है कि ये स्नेल काफी गर्म इलाकों में अपना डेरा डालता है, जहां बाकी के जानवरों को उबाल कर रख देगा। दोस्तों अब आप सोच रहे होंगे कि ये बचता कैसे है, तो दोस्तों इसका आंसर है कि ये खुद मेटल है। जी हाँ, इनका बाहरी खोल आयरन सल्फेट से बना होता है, जिसका मतलब है कि इसका आधा हिस्सा सचमुच का मेटल का है। तो दोस्तों ऐसे अद्भुत जीव के लिए एक लाइक तो बनता है। Number two, mata mata turtle. Mata mata turtle एक रोचक और अनोखे प्रकार का कछुआ है जो दक्षिण अमेरिका के जंगल के जलवायु में पाया जाता है। साथ ही इन्हें इक्वाडोर, ब्राजील, वेनेजुएला और पेरू जैसे देशों के नदी और झीलों में देखा जा सकता है। mata mata कछुए विशेष रूप से अपने शरीर के लटके हुए और ताल्लुकदार दोनों पानियों के साथ चेहरे की तरह दिखते हैं, जिसमें इन्हें एक अनोखा रूप मिला है। इनके स्पेसिफिक दिखावट के कारण इन्हें कछुओं के राजा के रूप में जाना जाता है। mata mata कछुए गीली जगहों में रहने की प्राथमिकता देते हैं, जो उन्हें अपने हाई कल्चरल वैल्यू और प्राकृतिक वातावरण के साथ रिजर्व रखता है। इनकी आयु करीब पच्चीस से तीस वर्ष की होती है। mata mata कछुओं का आहार आमतौर पर छोटे मछलियों, खेकड़ों, केले और तितलियां होते हैं। ये कछुए एकांत प्रेमी होते हैं, मतलब कि खुद से प्यार करते हैं और ज्यादातर समय अकेले रहते हैं। ये अपने शांत व्यवहार, रंगीन शरीर और यूनिक स्ट्रक्चर के लिए प्रसिद्ध है। mata mata कछुओं की संख्या धीरे धीरे घट रही है, इसलिए सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए। Number three, Jesus lizard. Jesus lizard ये एक रोमांचकारी जीव है जो मुख्य रूप से उत्तरी अमेरिका के दक्षिणी हिस्सों में पाया जाता है। इसका वैज्ञानिक नाम बेसिलिस्कस कुबिलस है और यह समुद्री तटों और नदियों के नजदीकी जंगलों में आसानी से देखे जाते हैं। jesus lizard अपने यूनिक रेस्पिरेशन के लिए भी मशहूर है। ये भारी तरीके से भागने के दौरान पानी पर पाँव रखकर पानी में बिना डूबे पानी को पार कर सकते हैं। इसी खासियत के कारण इसे जलीय jesus या वाटर वॉकर के नाम से भी जाना जाता है। jesus lizard की गहरी हरी रंग की खाल होती है जो इसे जंगली वातावरण में आसानी से छिपने में मदद करती है। ये छोटे से बड़े आकार के साथ एक शक्तिशाली शरीर वाले जीव है जो अपने शिकार को पकड़ने के लिए धारी धारी पर कूदते हैं। ये विचित्र और चमत्कारी जीव है जो अपने यूनिक एक्टिविटीज और दिखावटी श्रृंगार के लिए जाना जाता है। jesus lizard का विचारशील व्यवहार और सुंदर स्वभाव इसे विशेष बनाते हैं और इसे प्राकृतिक संरक्षण की देखरेख के लिए महत्वपूर्ण बनाते हैं। Number four, mantis shrimp. दोस्तों mantis shrimp ये जलीय जीवों की एक अद्भुत जाति है जो समुद्र के नीचे पाई जाती है। mantis shrimp का आकार आमतौर पर चार सेंटीमीटर तक होता है, लेकिन कुछ प्रकार के mantis shrimp पच्चीस सेंटीमीटर तक के भी हो सकते हैं। इनके शरीर का रंग नीला, लाल, भूरा या हरा होता है और उनकी एक खासियत ये है कि उनकी आंतरिक बाह्य चाल अलग अलग रंगों में दिखाई देती है। mantis shrimp अपने तेज चालों और शक्तिशाली पंजों के लिए प्रसिद्ध है। इनके पंजे उनके शिकार को मारने के लिए उपयोगी होते हैं और एक ही मुक्का मारने पर वे शिकार की खोपड़ी तोड़ देते हैं। इनकी समुद्र में देखने की शक्ति भी कमाल की होती है, जिस वजह से ये अपने शिकार को अच्छी तरह से देख सकते हैं। mantis shrimp का खाना आमतौर पर छोटे मछलियां, केवले, शिपुंक और अन्य समुद्री जीव होते हैं। ये समुद्री जीवों के लिए एक महत्वपूर्ण रोल प्ले करते हैं क्योंकि ये समुद्री जीव समुदाय के जीवों की संख्या को नियंत्रित करते हैं। mantis shrimp के रंग बिरंगे शरीर और रोचक चालें इन्हें एक लोकप्रिय जीव बनाती है और इन्हें एक मनोरंजक के रूप में भी रखा जाता है। Number five, pistol shrimp. दोस्तों ये एक रोचक समुद्री जीव है जिसका वैज्ञानिक नाम अल्फाइड गेस्टोरियज है। ये समुद्री जीव फ्लंट में यानी कि समुद्र की गहराई में पाया जाता है। Pistol shrimp के शरीर का आकार लगभग एक इंच तक होता है और इसकी सबसे बड़ी खासियत उसके एक छोटे से पिस्तौल जैसे दांत होते हैं जिसके किसी भी शिकार को पकड़ने के लिए उपयोगी बनाते हैं। इन shrimp के पिस्तौल दांत से ये एक तेज आवाज उत्पन्न कर सकते हैं जो एक छोटी सी लहर की तरह सुनाई देती है। ये लहर उनके शिकार को भ्रमित करने और शिकार को अंधा करने में मदद करती है। फिर ये उनके पिस्तौल दांतों की ताकत से अपने शिकार को झपट कर आसानी से पकड़ सकते हैं। इन जीवों के पास एक अद्भुत रोगों का नेटवर्क होता है जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल को उत्पन्न कर सकता है। ये सिग्नल पानी में फैला होता है और अन्य जीवों के साथ संवाद करने में मदद करता है। Pistol shrimp एक आश्चर्यजनक समुद्री जीव है और अद्भुत प्रॉपर्टीज ने वैज्ञानिकों को भी हिला कर रखा है। Number six, mimic octopus. Mimic octopus एक अद्भुत और रोचक समुद्री जीव है जो प्रमुख रूप से पूर्वी और दक्षिणी पूर्व एशिया के समुद्र में पाया जाता है। ये एक प्रकार का octopus है जो अपने शरीर के रंग, आकार और चाल को बदल सकता है ताकि वो अपने आसपास के वातावरण में घुसपैठिए को भ्रमित कर सके और अपनी सुरक्षा कर सके। mimic octopus की एक खासियत ये है कि ये दूसरे समुद्री जीव की मिमिक करते हैं यानी कि नकल करते हैं। ये अपने शरीर को धीरे धीरे बॉक्स फिश, पीसीज फिश, सांप, शीर्ष की पेशी जैसे जीवों के रूप में बदलकर उनसे बचने की कोशिश करता है। इसकी छिपने और रक्षा करने के लिए ये अपने दो पैरांतरिक शाखाओं का भी उपयोग करता है। mimic octopus का शरीर छोटा होता है और उसके सर पर आकारशील चेहरे जैसे दो अंडकोश होते हैं और स्टैगेन ओरेबिस जैसे प्राणियों के रूप में mimic octopus को देखना समुद्री जीव वैज्ञानिकों के लिए एक रोचक अनुसंधान विषय है। Number seven, Malayan kolugo. Malayan kolugo जिसे फ्लाइंग लिजर्ड भी कहते हैं, चमगादड़ की तरह दिखने वाला ये एक अद्भुत जीव है। वैज्ञानिक रूप से इसे सीटागा प्रजाति से जोड़ा जाता है। ये विशेष रूप से दक्षिणी पूर्व एशिया के जंगलों में पाया जाता है, जैसे कि इंडोनेशिया, मलेशिया, सिंगापुर और ताइवान। Malayan kolugo का शरीर लंबा और नजर आने में फैला हुआ होता है और इसकी लंबाई लगभग दो फुट तक होती है। इसकी त्वचा विशेष रूप से मेम्ब्रेन से ढकी होती है, जिसे आकार में रूढ़ी होती है और इसके हर अंग को छोटी सी पतंग की तरह फैलने देती है। इसकी चमकदार आंखें रात में इसे अच्छी तरह से देखने की ताकत देती है और इसके तीस नाखून उसे पेड़ों पर आसानी से चढ़ने में मदद करते हैं। Malayan kolugo एक ट्री क्लाइंबर जानवर है जो रात के समय अपने प्राकृतिक आवास से बाहर आता है। इसकी एक अद्भुत एंटीस्टैटिक क्षमता है जिसे पेड़ों के बीच लटकते हुए बेहतरीन तरीके से घूमने में मदद करती है। ये एक आकर्षक और रहस्यमय जानवर है जिसे वन्य जीवन के महत्वपूर्ण हिस्से के रूप में कॉग्निजेंस किया जाता है। Number eight, zebra duiker. दोस्तों एक छोटा दरियाई जीव है जो पश्चिमी अफ्रीका के जंगलों में पाया जाता है। एक छोटा सा जीव है और इसका वजन लगभग पंद्रह से पच्चीस किलोग्राम तक होता है। जेब्रा डायूकर का नाम इसकी स्पेशलिटी के आधार पर रखा गया है, जिसमें इसके शरीर पर जेब्रा जैसे धारदार पट्टे होते हैं। इसकी खाल सफेद रंग की होती है और उस पर गहरे सियाह धारदार बंदे होते हैं जिसे खास बनाते हैं। जेब्रा डायूकर एक शांत और रहस्यमय प्राणी है जो रात के समय अपने आहार के लिए जंगलों में घूमता है। ये जंगली डायूकर खासकर फल, पत्तियों, छोटे पौधे और छोटे कीटाणुओं का सेवन करता है। इसके दांत छोटे होते हैं जो इसे इसके आहार को चबाने में मदद करते हैं। जेब्रा डायूकर अंडे देने वाली प्रजाति है और ये अपने अंडे को नीचे के पौधों में छिपाकर छोड़ देती है। ये जो मुख्य रूप से वन्य जीवन प्रेमियों के बीच प्रसिद्ध है, जो इसकी सुंदरता और अनोखे रंगीन शरीर को देखने के लिए लोगों को अपनी ओर खींचता है। Number nine, saiga antelope. Saiga antelope एक छोटे आकार का अद्भुत प्राणी है जो मुख्य रूप से मध्य एशिया के जंगलों और घास के मैदानों में पाया जाता है। इसकी विशेषता है उनकी बड़ी नाक, जो अन्य एंटीलोप से अलग होती है, जो सत्तर से अस्सी सेंटीमीटर तक होती है और पुरुष की ऊंचाई में मादा से थोड़ा ज्यादा अंतर होता है। इनकी संख्या में दिन प्रतिदिन गिरावट हो रही है। इसके पीछे प्रमुख कारण वन्यजीवी मार्केटिंग का बढ़ना और उनके रहने वाले क्षेत्रों के लिए उचित संरक्षण की कमी है। इनकी खाल के लिए भी ये अवैध शिकारी द्वारा शिकार किए जाते हैं। साइगा एंटीलोप एक वनस्पति भक्षी है और घास, पौधे, लकड़ी और पेड़ों की छाल आदि का सेवन करते हैं। इन्हें बचाने के लिए उचित संरक्षण के साथ साथ उनके प्राकृतिक आवासों की संरक्षण को बनाए रखने और उनके बीच बढ़ती हुई विपणन गतिविधियों का प्रबंधन करना महत्वपूर्ण है। दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। और आपको ये वीडियो कैसी लगी comment बॉक्स मौजूद है, और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और हाँ channel ko subscribe जरूर करें, क्योंकि हमें एक वीडियो बनाने में काफी ज्यादा research और मेहनत लगती है। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों अब हम मिलेंगे एक ऐसी ही अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।